दोस्तों, आजकल की भागदोड़ भरी जिन्दगी में ठकान होना आम बात है। काम करते हुए हम अक्सर अपनी सेहत का ख्याल रखना भूल जाते हैं। ऐसे लाइफ इस्टाइल से शरीर को कई नुकसान होते हैं। कभी आँखे खराब हो जाती हैं, तो कभी कमरदर, तो कभी ठकान हर समय बनी रहती है। आईए जानते हैं कुछ ऐसी बाते जिन पर ध्यान देकर आप इन समस्याओं से छुटका रपा सकते हैं। जैसे नमबर एक, खूब सारा पानी पिए। पानी शरीर के लिए बूध आवशक होता है, पानी की कमी से शरीर में उर्जा की कमी होती है, जिससे ठकावट मैसूस होती है, इसलिए आप खूब सारा पानी पिए। नमबर दो, पोश्टिक आहार। हम बजबन से पढ़ते आ रहे हैं कि हमारे शरीर को प्रोटीन यूक्ट आहार की जुरूरत होती है, लेकिन पोश्टिक और स्वास्तिव बर्दक आहार लेने के बजाए हम बेकार की चीजे खाते रहते हैं। हरी साग सबजी का सेवन करेंगे तो शरीर को प्रियाप्त मातरा में पोशन मिलेगा और शरीर नहीं धकेगा। नमबर तीन, स्ट्रेचिंग ओफिस या घर पर काम करने के दोरान हम एक ही मुद्रा में काफी देर तक बैठे रहते हैं। इससे हमारे शरीर में रक्त का परभाव सुचारू रूप से नहीं हो पाता। इसलिए काम करने के दोरान बीच-बीच में प्रेक लेते रहें और इस्ट्रेचिंग करते रहें। इससे आपके शरीर को ठकान नहीं होगी और आप लंबे समय तक काम भी कर पाएंगे। बलकि ठकान भी नहीं होगी। नंबर 5. भरपूर नीन कई लोग नीन पूरी नहीं कर पाते हैं इसकी वज़य से उनके शरीर में ठकान बनी रहती है। 8 गंटे की नीन भरपूर नीन की श्रेणी में आती है। इसलिए धकान से भरे हुए नहीं रहना चाते तो कम से कम 8 घंटे जरूर सोये दोस्तों आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी प्लीज हमें नीचे दिये कमेंट पोक्स में जरूर बताएं और ऐसी ही नहीं नहीं वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद